हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारी इस video में I to study team channel पर। आज हम पढ़ेंगे पद साहित्य, हिंदी पद साहित्य का विकास। आधुनिक काल पढ़ते हैं। आधुनिक हिंदी कविता का प्रारंभ संवत 1900 से प्रारंभ हुआ। इस काल में हिंदी साहित्य का चहुमुखी विकास हुआ। इस काल में धर्म, दर्शन, कला एवं साहित्य साहित्य सभी के प्रति नए दृष्टिकोण का आविर्भाव हुआ। आधुनिक हिंदी कविता के विषय विकास क्रम को निम्नलिखित छह भागों में बांटा जा सकता है। नंबर एक, भारतेंदु युग सन 1850 से 1900 तक। नंबर दो, द्विवेदी युग सन 1900 से 1920 तक। सन थर्ड नंबर, छायावादी युग सन 1920 से 1936 तक। नंबर चार, प्रगतिवाद प्रगति प्रगतिवादी युग। नंबर चार, प्रगतिवादी युग सन 1936 से 1943 तक। नंबर पाँच, प्रयोगवादी युग सन 1943 से 1950 तक। और नंबर छः, नई कविता सन 1950 से आज तक। चलो video के अंत तक बने रहिएगा। आज अपन देखेंगे भारतेंदु युग के बारे में पूरी डिटेल से पढ़ेंगे। भारतेंदु युग सन 1850 से 1900 तक। भारतेंदु युग का नामकरण हिंदी नवजागरण के अग्रदूत भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाम पर किया गया है। अब पढ़ेंगे अपन भारतेंदु युग की, भारतेंदु युग की प्रवृत्तियाँ। भारतेंदु युग की प्रवृत्तियाँ। नव नंबर एक, नवजागरण। नंबर दो, सामाजिक चेतना। नंबर तीन, भक्ति भावना। नंबर चार, श्रृंगारिकता। नंबर पाँच, रीति निपुणता, निपुण निपुण, रीति निपुण। नंबर छः, समस्या पूर्ति। अब अपन एक एक टॉपिक पर बात करते हैं। भारतेंदु युग को हिंदी साहित्य का प्रवेश द्वार माना जाता है। दोस्तों, इस पर ध्यान रखना, ये ओटी में भी पूछा जाता है कि हिंदी साहित्य का प्रवेश द्वार किसको माना जाता है? भारतेंदु युग को माना जाता है। ध्यान रखना, ये विकल्प ओटी वगैरह किसी के एक शब्द में उत्तर में पूछ लिया जाता है, ध्यान नहीं भूलना आप। किसको हिंदी साहित्य का प्रवेश द्वार किसे माना जाता है? भारतेंदु युग को। अब अगला है भारतेंदु युग नवजागरण का युग है। और अगला क्वेश्चन भी ऐसे भी बन सकता है, नवजागरण का युग है कौन सा है? भारतेंदु युग। नवजागरण का युग है कौन सा युग है? भारतेंदु युग है। चलो अब आगे देखते हैं भारतेंदु युग की विशेषताएं। क्या देखते हैं? भारतेंदु भारतेंदु युगीन काव्य की विशेषता, भारतेंदु युगीन काव्य की विशेषताएं। नंबर एक, राष्ट्रीयता की भावना। नंबर दो, सामाजिक चेतना का विकास। नंबर तीन, हास्य व्यंग। नंबर चार, नंबर चार, अंग्रेजी शिक्षा का विरोध। और नंबर पाँच, विभिन्न काव्य रूपों का प्रयोग। नंबर छः, काव्य अनुवाद की परंपरा। अब अपन एक एक विशेषता को डिटेल में पढ़ते हैं। राष्ट्रीयता की राष्ट्रीयता की भावना। इस युग के कवियों ने देश प्रेम की रचनाओं के माध्यम से जनमानस में राष्ट्रीय भावना का बीजारोपण किया है। चलो अब अगली विशेषता है, अगली विशेषता है, अगली सेकंड विशेषता है सामाजिक सामाजिक चेतना का विकास। सामाजिक चेतना का विकास। इस युग के कवियों ने समाज में व्याप्त अंधविश्वास एवं सामाजिक रूढ़ियों को दूर करने हेतु कविताएँ लिखी हैं, लिखी। अब अगली विशेषता है, नेक्स्ट विशेषता है हास्य व्यंग। इस युग के कवियों ने हास्य व्यंग शैली को माध्यम बनाकर पश्चिमी सभ्यता, विदेशी शासन तथा सामाजिक अंधविश्वासों पर करारे व्यंग प्रहार किए गए हैं। अब अगली विशेषता है, अगली विशेषता है अंग्रेजी शिक्षा का विरोध। इस युग के कवियों ने अंग्रेजी भाषा तथा अंग्रेजी शिक्षा के प्रचार प्रसार के प्रति अपना विरोध कविताओं के माध्यम से प्रकट किया है। अगली विशेषता है विभिन्न काव्य रूपों का प्रयोग। विभिन्न काव्य रूपों का प्रयोग। इस काल में काव्य के विविध रूप दिखाई देते हैं, जैसे मुक्तक काव्य, प्रबंध काव्य आदि। अगली विशेषता है काव्य अनुवाद की परंपरा। इस काल में मौलिक, इस काल में मौलिक लेखन के साथ साथ संस्कृत तथा अंग्रेजी अंग्रेजी से काव्य अनुवाद भी किया है। अगले देखते हैं अब पूरे भारतेंदु युगीन प्रमुख कवि एवं उनकी रचनाएँ। अक्सर स्टूडेंट इन कवि एवं उनकी रचनाओं में कंफ्यूज हो जाते हैं, आप ध्यान से देखिएगा। बिल्कुल मैंने नोट्स तैयार किया है आपके लिए, देखना आप, ये सब अपन पढ़ेंगे, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। भारतेंदु युगीन प्रमुख कवि एवं उनकी विशेषताएं। कम से कम दो विशेषताएं आपको याद होना ही चाहिए। मैं कोशिश करती हूँ कि आपको चार ही चार ही विशेषताएं कवि सॉरी चार ही कवियों के जितने लिख मैंने कवि लिखे हैं, अच्छे अच्छे कवियों के नाम हैं, उनकी रचनाएं भी उन्होंने अच्छे अच्छे रचनाएं लिखी हैं, आप उनके बारे में देखते हैं। नंबर एक कवि हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। प्रेम, इनकी पहली रचना क्या है? प्रेम सरोवर। दूसरी रचना क्या है? प्रेम फुलवारी। तीसरी रचना क्या है? वेणु गीतिका। चौथी रचना क्या है? प्रेम मल्लिका। चलो अब अगले लेखक देखते हैं, बद्री नारायण चौधरी प्रेमधन। इनने भी तीन रचनाएं लिखी हैं, जीर्ण जनपद नंबर दो, आनंद अरुणोदय नंबर तीन, लालित्य लहरी। इतनी बहुत सिंपल सिंपल रचनाएं लिखी हैं, अपन याद करेंगे तो याद हो जाएंगी, ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं है। नंबर तीन लेखक कौन से हैं? प्रताप नारायण मिश्र। इनकी पहली रचना कौन सी है?
प्रेम पुष्पावली नंबर दूसरी है, मन की लहर तीसरी है, श्रृंगार विलास। अब नेक्स्ट कवि हैं जगमोहन सिंह। इनने भी तीन रचनाएं लिखी हैं। इनकी कौन कौन सी रचना है? प्रेम संपत्ति लता, नंबर दो देवयानी, नंबर तीन श्यामा सरोजिनी। अगले कवि हैं अंबिका दत्त व्यास। इनने भी तीन रचनाएं लिखी हैं, भारत धर्म, हो हो होरी और पवास, सॉरी कहा है, पवास पचासा। और एक और लास्ट कवि हैं राधाचरण गोस्वामी। इन्होंने एक ही कवि रचना लिखी, कविता लिखी है नवभक्त माल। हेलो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और।